Hello my students and all Indian friends, welcome to my legal code e-learning again. I am Ashu R Lawania. जैसा कि आप जानते हैं, ये है हमारी कॉमन लीगल नॉलेज सीरीज। मतलब कि ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही नहीं बल्कि सभी लोगों के लिए है। उनकी रोज़मर्रा की लाइफ में आने वाली कानूनी समस्याओं को कैसे टैकल करना है इसके बारे में है। ठीक है, आज का हम एक नया कानूनी टॉपिक जो लीगल नॉलेज का एक टॉपिक है वो स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले आप दी हुई डिटेल्स पर हमें फॉलो कर सकते हैं। और जो हमारा आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है moves after denial of police to lodge an FIR. Simple है, आपकी लाइफ में अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है, कानूनी समस्या आ जाती है, तो सबको पता है सबसे पहले FIR कराने के बारे में दिमाग आता है। पुलिस स्टेशन में जाते हैं, वहां पर मान लीजिए थाना इंचार्ज जो पुलिस स्टेशन का ऑफिसर है उसने आपकी FIR लिखने से ही मना कर दिया, तो आप क्या करेंगे? एक दूसरे की शक्ल देखेंगे, घबरा जाएंगे, अपने आप को हेल्पलेस समझ करके लौट आएंगे। यही होता है, लेकिन अब नहीं होगा। देखिए कुछ स्टेप्स हैं, उससे आप समझ सकते हैं कि ऐसी सिचुएशन कहीं पर भी कैसे भी आ जाए तो कम से कम आपको तो टैकल कर ही लेना है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, देखिए police of every state wants to show minimum FIR lodged record. थोड़ा सा समझते हैं कि पुलिस दरअसल FIR लिखने से मना क्यों करती है। अगर आपको यह समझ में आएगा तो और अच्छे से इसको टैकल कर पाओगे। देखिए पुलिस इसलिए मना करती है, आपको पता होगा कि नंबर ऑफ FIR, जितनी ज़्यादा FIR लिखी जाएंगी, बाद में जब भी आपको पता है इलेक्शंस वगैरह आते रहते हैं तो इलेक्शन में कोई भी पार्टी ये कहती है देखिए हमारी सरकार में इतना ग्राफ गिरा है, अपराध इतने कम हो गए हैं। दरअसल फिर भी आपको लगता होगा कि यार अपराध कम हो रहे हैं, लेकिन अपराध सही मायने में तो कम नहीं हुए हैं। तो ये क्या कॉन्सेप्ट होता है? कॉन्सेप्ट ये होता है कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो या ऐसे कोई सर्वे इंस्टीट्यूशंस होते हैं हमारे देश के, वो क्या करते हैं, ये देखते हैं कि किसी पर्टिकुलर जगह पर कितनी FIR की कॉपी लिखी गई है, कितनी FIR दर्ज हुई है, तो उसके ब्याह पर वो रिकॉर्ड बनाते हैं कि यहाँ पर कितना क्राइम घटा, कितना अपराध बढ़ा। तो आप समझ गए होंगे this is a political stunt. ठीक है, मतलब FIR अगर नहीं लिखी जा रही है इसका मतलब उनके हिसाब से क्राइम हो ही नहीं रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि FIR न लिखने की सलाह ऊपर से पॉलिटिकल पार्टी अपने स्टेशंस में या पुलिस को देकर रखती है कि कम से कम FIR लिखो या लिखो ही मत, या तब लिखो जब वाकई में मामला बहुत ही हाईलाइट हो रहा है और कहीं ना कहीं पॉलिटिकल इंटरेस्ट पर खतरा आ रहा है। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी वजह होती है कि पॉल-, आ, किसी भी तरीके से पुलिस FIR लिखने को टालती है। तो पहले तो आपको इतना समझ जाना है। तो देखिए आगे के पॉइंट्स में भी इसी तरीके से है। भारतीय पुलिस में आपने देखा होगा, जैसे कि छोटी रैंक का अधिकारी है, उसके सामने मामला आया तो वो कुछ भी करेगा, लेकिन अपने जो सीनियर, जो वरिष्ठ है या सीनियर ऑफिसर है, उसको खुश करने के लिए पूरी कोशिश करेगा। और खुश करने की जो कोशिश के पीछे वजह क्या होती है, उसके पर्सनल इंटरेस्ट, व्यक्तिगत हित। जैसे कि हो सकता है प्रमोशन चाहिए हो उसे, या हो सकता है कुछ फाइनेंशियल या ऊपर से पैसा मिले, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं। और यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर हूँ, I am very clear कि मैं सारी पुलिस के बारे में नहीं बोल रहा हूँ। कुछ लोग ऐसे हैं जिससे कि पूरा सिस्टम खराब हो रहा है और उसको गालियां पड़ रही हैं, ठीक है। तो आप समझ सकते हैं, जैसे कि डीसीपी होता है, डिप्टी कमिश्नर बोलते हैं, ठीक है, उपायुक्त, हिंदी में क्या बोलते हैं, उपायुक्त, जो कमिश्नर से छो-, छोटी रैंक का होता है। तो वो क्या करते हैं, छोटे अधिकारी जो, अ, स्टेशन के होते हैं वो उसको खुश करने की कोशिश करते हैं। सिमिलरली डीसीपी के पास अगर कोई मामला पहुंच जाए तो वो अपने ऊपर कमिश्नर को खुश करने की कोशिश करता है। इस तरीके से हायरार्की चलती है और कहीं ना कहीं ये पूरा जो सिस्टम होता है ऊपर से पॉलिटिकली कंट्रोल होता है। क्यों होता है वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, क्योंकि उनका कुछ इलेक्शन और वोटिंग एजेंडा होता है। It's a democracy, vote bank politics, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक अब तक यही मुद्दा आता है कि FIR कम से कम लिखना या ना लिखना सिर्फ एक इंडियन पुलिस की ट्रिक होती है। ओके, आगे अगला पॉइंट देखते हैं। तो देखिए अब बात करते हैं कि अगर आप इन रियल वास्तविकता में अगर किसी भी पुलिस स्टेशन में जाते हैं, सामने एसएचओ है या कोई भी है, आपकी FIR नहीं लिख रहा है, तो अब आप कौन से स्टेप्स लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि FIR लिखवाना आपका कानूनी अधिकार है और इसको जब भी आप यूज करें तो डरें नहीं, क्योंकि ये आपको अधिकार हमारे देश में दिया गया है। तो पहले तो कॉन्फिडेंट रहें। और CrPC, CrPC criminal procedure code, इसे दंड प्रक्रिया संहिता भी बोलते हैं, इसके सेक्शन 154, एक सौ चौवन के मुताबिक ये अधिकार आपको मिला हुआ है कि कहीं भी कोई भी आपको लगता है कि अपराध की श्रेणी का कोई भी मामला होता है तो आप फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी कि FIR लिखाएंगे और सामने का अधिकारी आपसे सही मायने में कानूनी रूप से मना नहीं कर सकता। अगर मान लीजिए आपका एसएचओ है वो मना कर देता है तो आप सिंपल एक कंप्लेंट लेटर, शिकायत पत्र लिख करके डीसीपी या एसएसपी जो भी आपके एरिया में है उनको दीजिए और एक लेटर एरिया मजिस्ट्रेट के ऑफिस में भी पोस्ट कर दीजिए। आजकल तो मेल का जमाना है, you can email, ठीक है। और क्यों? क्योंकि एरिया मजिस्ट्रेट को लेटर देना, कंप्लेंट लेटर वगैरह देना, ये भी आपको मिला हुआ है सीआरपीसी की धारा 156 क्लॉज 3 के द्वारा, ठीक है। तो ओवरऑल ये है इन अ नटशेल कि ये सारे अधिकार आपको कानूनी रूप से मिले हुए हैं, घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसके साथ साथ आप एक रिटर्न कंप्लेंट लेटर या उसी लेटर की कॉपी जो आपने एसएसपी या डीसीपी वगैरह को दी है उसकी एक कॉपी पब्लिक ग्रीवेंस कमीशन, मतलब कि लोक जन शिकायत आयोग होता है आपके एरिया का, वहां पर भी दे सकते हैं। और अगर फिर भी आपकी FIR नहीं लिखी जा रही है तो समझ लीजिए भैया कुछ मामला थोड़ा सा टेढ़ा है और गड़बड़ है। तो आप सीधे जल्दी से जल्दी, it's my personal advice कि आप फटाफट लीगल एडवाइजर, लॉयर, एडवोकेट, मतलब सीधी भाषा में बोलें तो वकील से कांटेक्ट कीजिए। आगे की कानूनी प्रक्रिया आपको वही सबसे अच्छे तरीके से समझाएगा।
क्योंकि he is professional of law, ठीक है, वो लॉ का प्रोफेशनल है, कानून को सही तरीके से समझाना और कानूनी सहायता करना उसी का काम है। तो यहाँ तक बहुत ही छोटा टॉपिक था हमेशा की तरह, लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत था। जनरली ऐसा होता है कि आप जाते हैं, पुलिस वाला मना कर देता है, आप FIR लिखवाए बिना आ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, अपने आप को असहाय समझ करके आ जाते हैं। तो आज के बाद ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये आज का टॉपिक था। आज के बाद जल्दी ही मैं दूसरा टॉपिक लेकर के आऊँगा। तब तक आप फॉलो कीजिए my legal code e learning. Video को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए व शेयर जरूर कीजिए। बने रहिए हमारे चैनल पर। Thanks, good luck and bye bye.